हेलो एवरीवन जी, आज हरियाणा पुलिस के English सेक्शन को हम डिस्कस करने वाले हैं। तो जल्दी जल्दी से आप सभी बच्चे एक बार वीडियो को लाइक शेयर करके सब्सक्राइब करना ना भूलें। और आज हम बातें करेंगे हरियाणा पुलिस में क्या-क्या क्वेश्चंस पूछे गए English सेक्शन से। ठीक है, दस क्वेश्चंस पूछे गए हैं, टेन क्वेश्चंस। बच्चे बहुत ही कम पढ़ करके पढ़ रहे थे, इंटरेस्ट नहीं ले रहे थे और ये कह रहे थे दो चार क्वेश्चन पूछे जाएंगे, लेकिन दस क्वेश्चन हरियाणा पुलिस में English सेक्शन से पूछे गए हैं। तो इसका मतलब ये है कि English को आप ईजिली या फिर लाइटली नहीं ले सकते। हरियाणा पुलिस के किसी भी एग्जाम में English पूछी ही जाती है और यहाँ पर तो कमाल हो गया है, दस क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो चेक करते हैं किस क्वेश्चन का क्या आंसर होगा और मैं साथ-साथ आपको बताऊं भी कहाँ से क्या क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो आप जुड़े रहें, देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन को। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है फिल इन द ब्लैंक दिया गया है, एक ऑप्शन को चूज करना है। Even if two horses may look blank they may not be of the same age. कह रहा कि ये दो हॉर्स जो हैं सेम हो सकते हैं, लेकिन ये सेम एज के हों ये जरूरी नहीं है। तो यहाँ पर क्या ऑप्शन आप भरेंगे, कंपेरेबल, लाइक या ओनली द ओनली सेम या नन ऑफ दीज। तो यहाँ पर बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, लुक अलाइक यानी कि एक जैसे हो सकते हैं। यहाँ पर आप क्या आंसर देंगे, बी आंसर। इसमें सोचने की कोई भी जरूरत नहीं थी, बिल्कुल आसान क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। We can not go on strike every year, हम हर साल स्ट्राइक पे नहीं जा सकते। Now that we have gone on strike, now that we have gone on strike we must blank this issue. कह रहे कि हम जो गए हैं, इसका जो अब की बार स्ट्राइक पर जो गए हैं, तो अब की बार क्या हम करेंगे, जो इशू है उसको ही मतलब क्लियर कर देंगे, ये कहना चाह रहा है। ठीक है, तो स्ट्राइक पर आप जाते हैं तो क्यों जाते हैं, ताकि आपका इशू जो है वो क्लियर हो सके, मुद्दा जो है वो बिल्कुल सोल्व हो सके। तो यहाँ पर एक ईडियम है क्लिंच द इशू, इसका मतलब होता है क्लियर करना। ठीक है, क्लियर द इशू। तो क्रॉस, कल्मिनेट या कोऑर्डिनेट या clinch the issue, as it is idiom, idiom है ये, मैंने पीडीएफ में भी दिया था। तो क्लिंच द इशू का मतलब क्या होता है, क्लियर द इशू, मुद्दे को सोल्व कर लेना। नेक्स्ट है, ये दो स्पेलिंग, दो स्पेलिंग पूछी गई है। मैं बार बार आपसे कहता था, बार बार मैंने कहा कि भाई मैंने पाँच सौ स्पेलिंग टेलीग्राम पर डाल रखी हैं, उसमें दस हजार के करीब बच्चे जुड़े हुए हैं। आप भी जुड़ जाएं, आप फायदा उठाएं, आप वहां से ईजिली पीडीएफ को मैंने कम क्वेश्चन दे रखे हैं, लेकिन वो एग्जैक्टली पेपर से रिलेटेड क्वेश्चन थे, लेकिन बच्चे इग्नोर कर देते हैं। तो आप क्या कर सकते हैं, ये मैं दोनों क्वेश्चन के स्क्रीनशॉट भी डाल लूंगा आज कि मैंने पीडीएफ में जो दोनों स्पेलिंग डाल रखी हैं। अभी भी मैं कह रहा हूं पाँच सौ स्पेलिंग की पीडीएफ मैंने टेलीग्राम पर डाल रखी है, वहां पर जाकर के ज्वाइन करें ग्रुप को और आप पढ़ें। तो रेनेसेंस का मतलब क्या होता है, पुनर्जागरण, नई शुरुआत जिसे आप बोलते हैं। ये मैंने एज इट इज स्पेलिंग डाल रखी है भाई, ऑप्शन भी चेंज नहीं करता है। तो क्या आंसर इसका होगा, R E N, R E double N एक तो दे रखा है, उसके बाद ये ए बी सी में से आपने डी में से एक ऑप्शन चूज करना है।
तो क्या आंसर इसका होगा? R E N A I double S वाला जहां पर आंसर होगा वही हमारा आंसर हो जाएगा। आर ई डबल एन नहीं होगा, डबल एस, तो बी आंसर हमारा अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है रिकमेंडेशन। रिकमेंड आप करते हैं ना, रिकमेंडेशन की स्पेलिंग क्या होती है, रिकमेंडेशन की स्पेलिंग क्या होती है ये आपसे पूछा गया है। तो डबल एम यूज किया जाता है, तो सी और डी तो अपने आप कैंसिल हो गए, तो ए और बी में से आंसर देना है। रिकमेंडेशन एम ई एन जहां पर है वही हमारा आंसर हो जाएगा। तो B is the appropriate answer of this question, recommendation. Next question पर चलते हैं। देखो एक्टिव पैसिव, मैंने यूट्यूब पर वीडियो बनाई, उसी दिन कहा था मैंने कि एक्टिव पैसिव या नरेशन में से क्वेश्चन आएंगे, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में से क्वेश्चन आ सकते हैं, कंडीशनल सेंटेंस में से क्वेश्चन, मैंने आपको पहले ही ऑलरेडी बता दिया था और वही पेपर वाला सेट कर रहा है। दो स्पेलिंग एज it is मेरी पीडीएफ में से पूछी गई है। एक्टिव पैसिव मेरे से जो बच्चे पढ़ रहे थे उन्होंने कर दी होगी तो, और अगले पेपर में नरेशन पूछी जाएंगी, शाम वाले पेपर में नरेशन आ सकती हैं। और मेरे नरेशन की वीडियो यूट्यूब पर डाल रखी है, English बाय Joginder Sir, इसको सब्सक्राइब करना ना भूले। देखो क्वेश्चन देखो, they will demolish the entire entire block, इसका पैसिव वॉइस आपने बनाना है, पैसिव वॉइस आपने बनाना है। They will demolish the entire, ठीक है, इसको बिल्कुल जी ए बी सी में से क्या आप आंसर डी, चार ऑप्शंस दे रखे हैं। तो देखो मैंने क्या बताया था आपको, पैसिव वॉइस में ऑब्जेक्ट को आगे लेके आते हैं और सब्जेक्ट को पीछे लेकर जाते हैं। तो यहां पर the entire block, entire block will be demolished, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा? बिल्कुल आसान क्वेश्चन था ये, कुछ भी इसमें मुश्किल नहीं था। तो इसका आंसर क्या होगा जी हमारा? डी। जिस बच्चे ने डी आंसर दिया होगा बिल्कुल अप्रोप्रिएट उसका आंसर है। Will be, future indefinite है ना, बी लगा देते हैं। Next question, the surface feels smooth, और ये मैंने टाइप बना करके बताया था कि जब ऑब्जेक्ट के स्थान पर एडजेक्टिव आ जाए तब क्या करेंगे। ये स्मूथ यहाँ पर एडजेक्टिव है, ऑब्जेक्ट नहीं है। तो इसका आंसर क्या होगा? This surface is smooth when it is felt, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। This surface is smooth when it is felt, felt, तो इसका आंसर क्या होगा हमारा? बी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। फर्स्ट, फोस्टरिंग एक दे रखा है, क्या क्या रखा है? Out of four alternatives choose the one which is similar to the meaning of the given word, यानी सिनोनिम बताना है। फोस्टरिंग का सिनोनिम क्या होगा? फोस्टर का मतलब क्या होता है भाई? बढ़ावा देना, संजोना, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? नर्चर करना, नर्चरिंग इसका आंसर हो जाएगा। बढ़ावा देना, प्रोत्साहित करना, आगे बढ़ाना, ठीक है, सहयोग देना इसको बोलते हैं ना। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? प्रोपेल। प्रोपेल का सिनोनिम क्या होगा? प्रोपेल का मतलब क्या होता है? धकेलना, उकसाना, प्रेरित करना, इस प्रकार से इस, इसके मतलब होते हैं। तो यहाँ पर ब्रस्ट का मतलब तो फटा हुआ होता है, और यहाँ पर सीधी सी बात क्या, ड्राइव करते हैं तो धकेला जाता है ना, यानी कि बिल्कुल ए आंसर इसका हो जाएगा हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। Fill in the blank with the right pair of the words. इसमें बिल्कुल आसान क्वेश्चन पूछे गए हैं ये। A mother has to the blank, blank the pangs of giving blank to her child. बच्चे को जब जन्म देती है माता तो उस समय पर बिल्कुल जी, वो बात कर रखिए, सहन करना पड़ता है। मदर हैज टू, टू के बाद वी वन लगाएंगे तो इसमें बियर, बियर का मतलब सहन करना, और उसके बाद birth, B I R T H, तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा? सी, सॉरी ए आंसर इसका हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं भाई। Select the right modal for the blank. इसमें एक ऑप्शन आपने बताना यहाँ पर, walking, walking on the beach, beach पर वॉकिंग करते हुए we blank sight of a strange bird. हमने एक स्ट्रेंज बर्ड जो था, अजीब सा जो बर्ड था उसको पकड़ा, ये कह रहा है। तो देखो we blank sight of a strange bird, तो कैच का क्या होगा? कैच कॉट कॉट, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी। तो यहाँ पर ये थे हमारे बिल्कुल बेसिक क्वेश्चंस, जो कुछ भी मुश्किल नहीं है। और बच्चे जो पढ़ना नहीं चाह रहे थे English को, ऐसे ही सोच रहे थे, उनके लिए बहुत नुकसान आज होगा। इसलिए English को लाइटली ना लें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और पीडीएफ टेलीग्राम पर डाली गई है टॉपिक वाइज भी और वो कैब की भी, उनको ज़रूर देखें। Best of luck next shift के लिए। तो आज के लिए इतना ही करेंगे। Thanks everyone.